बीस हज़ार के बजट में iqoo Z7 और OnePlus Nord CE 3 Lite काफ़ी अच्छा फ़ोन है, बहुत लोग इसको परचेज भी करते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए कि दोनों में से किसी एक को परचेज करना चाहते हैं कैमरा पर्पज़ की वजह से, तो इस video me humne बहुत सारा फोटो सैम्पल्स, वीडियो सैम्पल्स दिखाया है जो कि अलग-अलग कंडीशन में है। तो इस video को देखने के बाद आप श्योर हो जाएंगे कि आपको कौन सा फ़ोन परचेज करना चाहिए आपके अपने हिसाब से। सबसे पहले हम कैमरा स्पेक्स के बारे में जानते हैं। देखिए, आपको 108 मेगापिक्सल और दो दो मेगापिक्सल कैमरा आपको OnePlus Nord CE 3 Lite में देखने के लिए मिलता है और आपको 64 मेगापिक्सल और आपको 2 मेगापिक्सल डेप्थ कैमरा आपको देखने के लिए मिलेगा iqoo Z7 में। सेल्फी कैमरा की बात करें तो दोनों में आपको सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल देखने के लिए मिल जाता है। चलिए यहाँ पे सिंपल से हम फोटो लेते हैं और यहाँ पे हम ना 64 मेगापिक्सल का फोटो लेंगे और ना ही 108 मेगापिक्सल का लेंगे, क्योंकि दोनों में जो है थोड़ा सा आपको ज़्यादा जूमिंग देखने के लिए मिलता है, तो इसका कोई मतलब नहीं बनता है इसमें। हम इसमें नॉर्मल कैमरा की ही बात करेंगे। तो अभी डे लाइट है, हम सारा सैम्पल्स दिखाएंगे, लेकिन पहले हम डे लाइट से शुरुआत करते हैं। तो डे लाइट का यहाँ पे सैम्पल्स जैसे कि आपको दिखाने का कोशिश करें तो आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में जो है OnePlus Nord CE 3 Lite का है, राइट साइड में आपको iqoo Z7 का देखने के लिए मिलता है। सैंपल यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कैसा यहाँ पे निकल के आया है। सेल्फी की बात करें तो सेल्फी भी यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने फ़ोटो क्लिक कर लिया है और जूमिंग करेंगे तो दोनों में जो है डिटेलिंग काफ़ी अच्छा रहता है, लेकिन एक जो क्वालिटी निकल के आता है वो फाइनल फ़ोटो देख करके आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किसका पिक्चर क्वालिटी अच्छा है और किसमें कलर टोन कैसा है। देखिए कलर टोन जो है अपना अपना पसंद है, आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसी तरह जैसे कि इसमें हम पोर्ट्रेट लेने का कोशिश करें तो पोर्ट्रेट में किस तरह से फ़ोटो निकाल के देगा ये भी हम आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए बैकग्राउंड को कैसा ब्लर किया है। अभी तो खैर हम फ़ोन में दिखा रहे हैं आपको, हम सैम्पल्स भी दिखाएंगे जिससे आपको पता चले कि यहाँ पे क्वालिटी कैसा देखने के लिए मिलेगा। तो दोनों काफ़ी अच्छा ब्लर कर लेता है, लेकिन वन प्लस का टोन किसी को अच्छा लग सकता है और किसी को iqoo Z7 का लग सकता है। तो मेरा काम यही है कि हम आपको दिखा दें, आप खुद जज कर लेना कि आपको कौन सा अच्छा लग रहा है। टू एक्स जूमिंग कर सकते हैं iqoo Z7 में डिफ़ॉल्ट, और थ्री एक्स जूमिंग कर सकते हैं OnePlus Nord CE 3 Lite में। आप इससे ज़्यादा जूम कर सकते हैं, लेकिन टू एक्स और थ्री एक्स जैसे कि इसमें आपको ऑप्शंस मिल जाता है। तो दोनों से हमने यहाँ पे फ़ोटो ले लिया है, कुछ इस तरह से फ़ोटो आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि वन प्लस क्लेम करता है कि लॉसलेस फोटो आपको देखने के लिए मिलेगा थ्री एक्स में जूम करके जैसे कि फ़ोटो लेते हैं। तो फुल स्क्रीन में जैसे आप फ़ोटो लेना चाहते हैं, बहुत लोग को शौक होता है कि फुल स्क्रीन से भी फ़ोटो ले, तो फुल स्क्रीन से जैसे आप फ़ोटो लेंगे तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे फ़ोटो देखने के लिए मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। और फुल स्क्रीन में क्या है कि क्वालिटी थोड़ा कम हो जाता है, लेकिन पूरे फ्रेम में आने के कारण फ़ोटो देखने में अच्छा लगता है। और जूमिंग करने से आपको कितना क्वालिटी मिल रहा है आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ओरिजिनल सैम्पल की बात करें तो आपके सामने में है, यहाँ पे किस तरह से कौन अच्छा कर रहा है नहीं कर रहा है आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे कुछ फ़ोटो सैम्पल्स है जो हमने इंडोर में लिया था सेल्फी, आप देख सकते हैं कि कैसा सेल्फी आपको इंडोर में देखने के लिए मिलेगा। और इंडोर में हमने पोर्ट्रेट से मेन कैमरा से फ़ोटो भी लिया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों कैसा निकल के आया है। बात करें अगर हम आउटडोर फोटो की तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों में से कैसा निकल के आया है। लेकिन एक चीज़ हम आपको पोर्ट्रेट में ये बताना चाहेंगे कि पोर्ट्रेट में ज़्यादा शार्प फोटो जो है iQOO निकाल के दे देता है, क्योंकि ज़्यादा डिटेलिंग आपको पोर्ट्रेट फोटो में वन प्लस नहीं देता है, लेकिन iQOO में आपको पोर्ट्रेट हो या नॉर्मल हो दोनों में काफ़ी अच्छे क्वालिटी में फ़ोटो देता है। लेकिन मान लीजिए कि जैसे कि नॉर्मल फ़ोटो आप वन प्लस से लेंगे तो उसमें क्वालिटी आपको भरपूर मिलेगा, अच्छा क्वालिटी आपको मिलेगा, लेकिन पोर्ट्रेट में उतना अच्छा क्वालिटी नहीं देता है। जूम करेंगे तो आपको थोड़ा सा वहाँ पे क्वालिटी में थोड़ा सा गिरावट देखने के लिए मिलेगा, जो कि iqoo Z7 में नहीं मिलता है। सेल्फी कैमरा की बात करें तो यहाँ पे सैंपल्स आपके सामने में है, लेकिन सिंपल वर्ड में अगर हम बोले तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको डायनेमिक रेंज अच्छा मिलेगा iqoo Z7 में, लेकिन पर्सनली अगर हम कहें तो सेल्फी मुझे जो है ज़्यादा अच्छा जो है वन प्लस का लगा है, क्योंकि वन प्लस में जो एक कलर टोन है सेल्फी का वो आपको पसंद आएगा। हमने बहुत सारा सैम्पल्स लिया था, एक ही सैम्पल्स को हम लेकर के यहाँ पे आपको नहीं डिसाइड कर रहे हैं। हमने बहुत सारा सैम्पल्स लिया था जिसमें हमने पोर्ट्रेट में भी ट्राई किया था, ग्रुप सेल्फी भी ट्राई किया था, सारे में मुझे वन प्लस का सेल्फी अच्छा लगा था।
और अगर हम जूमिंग की बात करें वीडियोग्राफी में तो आप जो है वन प्लस में जो है सिक्स एक्स तक जूमिंग कर सकते हैं और iQOO में जैसे कि जूमिंग की बात करें तो इसमें जो है आप टेन एक्स तक जूमिंग कर सकते हैं। तो जूमिंग कैपेसिटी आपको ज़्यादा जो है iQOO में देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हैं। मैक्सिमम जूमिंग करेंगे iQOO में तो आपको इतना देखने के लिए मिलेगा।
और ये जो सैम्पल्स आप देख रहे हैं ये सारे जो है इवनिंग के टाइम के फ़ोटो है, तो आप देख करके कलर करेक्शन के हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पे कलर टोन और लाइटिंग कैसा निकल के आ रहा है। मुझे जो है यहाँ पे iQOO ज़्यादा अच्छा लग रहा है अगर हम बात करें लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से इवनिंग टाइम में। तो यहाँ पे लगभग रात हो चुका है, अब हम रात का फ़ोटो लेते हैं और दोनों में यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन सा कैसा अच्छा कर रहा है। कहीं ना कहीं यहाँ पे लो लाइट में जो है आपको iqoo Z7 अच्छा करते हुए मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो एक क्वालिटी निकल के आता है वो आपको थोड़ा सा अच्छा निकल के आएगा और डिटेलिंग भी जो है वो OnePlus Nord CE 3 lite से जो है फोटोग्राफी में जो है अच्छा निकाल के दे देता है। सेल्फी की बात करें अगर हम तो सेल्फी में लगभग समझ लीजिए कि यहाँ पे दोनों सेम है, लेकिन कलर टोन का डिफरेंस है। आपको कूल टोन जो है OnePlus Nord CE 3 lite में देखने के लिए मिलता है, हल्का सा वार्म टोन जो है आपको iqoo Z7 में देखने के लिए मिलता है। लेकिन अगर हम डिटेलिंग की बात करें तो लो लाइट में आपको काफ़ी लाइट और डिटेलिंग जो है iqoo Z7 में हर मामले में यहाँ पे देखने में लगा है, तो आप देख सकते हैं। एक चीज़ हमने सेल्फी में नोटिस किया था, घर पे जब हमने रात में सेल्फी लेने का कोशिश किया था तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम देखने के लिए मिला था कि ब्यूटिफिकेशन ऑफ होने के कारण भी जो है यहाँ पे OnePlus Nord CE 3 lite में ब्यूटिफिकेशन आपको हल्का सा देखने के लिए मिलता है, लेकिन वही अगर हम iqoo Z7 की बात करें तो वो काफ़ी अच्छा ऑप्टिमाइज करके रखता है। तो फोटोग्राफी हमने लगभग सारा आपको बता दिया है, अब हम चलते हैं वीडियोग्राफी की तरफ में। तो वीडियोग्राफी देखते हैं कि कौन सा कितना अच्छा करता है। तो यहाँ पे देखिए 4K में 30 फ्रेम पर सेकंड पे आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं iqoo Z7 में, और फुल एच डी में जो है 30 फ्रेम पर सेकंड पे और 60 फ्रेम पर सेकंड पे रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और OnePlus Nord CE 3 की बात करें तो वहाँ पे मैक्सिमम रिकॉर्डिंग आप फुल एच डी में 30 फ्रेम पर सेकंड कर सकते हैं। लेकिन अगर हम प्रैक्टिकल देखते हैं, जैसे कि रिकॉर्डिंग करके प्रैक्टिकल आपको दिखाने का हम कोशिश करेंगे, तो यहाँ पे OnePlus Nord CE 3 lite जो है काफ़ी अच्छा करते हुए वीडियोग्राफी में मिला है।
और ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये लेफ़्ट वाला वन प्लस का है और राइट वाला जो है आपको iQOO का देखने के लिए मिलेगा। iQOO में आप 4K पे थर्टी फ्रेम पर सेकंड पे रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, जो कि हम 4K 30 frame पर सेकंड पे रिकॉर्डिंग यहाँ पे रखे हैं।
और वन प्लस का फुल एच डी में है। अभी जो है हम दोनों को बराबर पे रखे हैं, यानी फुल एच डी में थर्टी फ्रेम पर सेकंड पे हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। हालांकि सिक्सटी फ्रेम पर सेकंड आपको iQOO में देखने के लिए मिल जाता है और मैक्सिमम जो है OnePlus Nord CE 3 lite में जो है आपको थर्टी फ्रेम पर सेकंड पे मैक्सिमम रिकॉर्डिंग देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे आप क्वालिटी देख लीजिए, दोनों में आपको काफ़ी अच्छा खासा क्वालिटी देखने के लिए मिलेगा। बस यहाँ पे थोड़ा सा कलर टोन का डिफरेंस है और कुछ नहीं। तो अगर मान लीजिए कि जैसे कि हम डायनेमिक रेंज की बात करें और जैसे कि मान लीजिए कि हम क्वालिटी की बात करें तो आप देख सकते हैं पीछे से जो है सन का लाइट है, तो यहाँ पे किस तरह से कौन कैसा कर रहा है आप क्लियरली देख सकते हैं। आपको वन प्लस थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगेगा iQOO के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो, क्योंकि इसका जो आ, कलर टोन है वो अच्छा है और ये थोड़ा सा येलो कर दे रहा है। iqoo Z7 हल्का सा येलो कर दे रहा है, जो कि रियर कैमरा में भी कर रहा था और फ्रंट फेसिंग कैमरा में भी कर रहा था। और स्टेबलाइजेशन की बात करें तो यहाँ पे देख लीजिए कौन कितना अच्छा से जो है स्टेबल है, और जैसे कि दौड़ेंगे तो कुछ ऐसा स्टेबलाइजेशन दोनों में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। iqoo Z7 में जो है एक अल्ट्रा स्टडी मोड का ऑप्शंस मिल जाता है, यानी अल्ट्रा स्टेबलाइजेशन का ऑप्शंस मिल जाता है। लेकिन फिर भी यहाँ पे आप देख लीजिए कि OnePlus Nord CE 3 lite में सिर्फ ई I S मिलता है, कितना अच्छा काम कर रहा है। आप देख लीजिए यहाँ पे iqoo Z7 जर्क कर रहा है, लेकिन वन प्लस जो है काफ़ी स्टेबल है। तो स्टेबलाइजेशन के मामले में यहाँ पे क्लियरली जो है वन प्लस जीत जाता है।
ऑटो फोकस की बात करें तो देखिए OnePlus Nord CE 3 lite में जो है ऑटो फोकस थोड़ा सा स्लो है और कभी-कभी तो करता भी नहीं है, लेकिन iqoo Z7 में ऑटो फोकस जो है काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटो फोकस में किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होता है। अगर मान लीजिए कि कोई ऐसा सब्जेक्ट है या जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, उसमें iqoo Z7 कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं करता है, लेकिन OnePlus Nord CE 3 lite में जो है कभी-कभी प्रॉब्लम करने लगता है, तो आप टच फोकस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
और अगर हम जूमिंग की बात करें वीडियोग्राफी में तो आप जो है वन प्लस में जो है सिक्स एक्स तक जूमिंग कर सकते हैं और iQOO में जैसे कि जूमिंग की बात करें तो इसमें जो है आप टेन एक्स तक जूमिंग कर सकते हैं। तो जूमिंग कैपेसिटी आपको ज़्यादा जो है iQOO में देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हैं। मैक्सिमम जूमिंग करेंगे iQOO में तो आपको इतना देखने के लिए मिलेगा और वन प्लस में जो है आपको इतना जूमिंग देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन वन प्लस स्टेबल रहता है जूम करने के बाद भी, और iQOO जो है ऐसा लगे जैसे कि हिल रहा है, कांप रहा है, ऐसा लगेगा आपको।
iqoo Z7 में एक फ़ायदा ये भी है कि आपको इसमें ब्लॉग मोड देखने के लिए मिल जाता है। ये हालांकि बहुत बड़ा फीचर्स तो नहीं है, जैसे कि दो तीन शॉट को आप एक बार में रिकॉर्डिंग करेंगे तो उसको ऑटोमेटिक वो मर्ज कर देता है और उसमें म्यूजिक को ऐड कर देता है। तो एक तरह से समझ लीजिए कि आपको बाद में एडिटिंग करने की आवश्यकता नहीं होगी।
आजकल डुअल वीडियो मोड का भी बहुत ज़्यादा क्रेज़ चल रहा है, तो दोनों में आपको ये फीचर्स देखने के लिए मिल जाता है, जैसे कि एक बार में रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों ऑन हो जाता है। तो ये खास करके ब्लॉगर्स के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो दोनों में ये फीचर्स मिल जाता है, दोनों आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, कुछ इस तरह से सैंपल जो है निकल के आएगा।
इसमें आपको डुअल कैमरा मिल जाता है जो कि दोनों फ़ोन में आपको देखने के लिए मिलता है। तो जैसे कि आप एक साथ में दो कैमरा को ऑन करके आप फ्रंट कैमरा से अपना रिकॉर्डिंग कर सकते हैं खुद का, और बाहर का भी आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो वो डुअल कैमरा जो है खास करके ब्लॉगर्स के लिए ये काफ़ी यूज़फुल होने वाला है।
स्लो मोशन की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको iQOO Z7 में 240 फ्रेम पर सेकंड का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन OnePlus Nord CE 3 Lite में जो है मैक्सिमम आप 120 फ्रेम पर सेकंड पर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो देखिए 120 फ्रेम पर सेकंड का मतलब ये हुआ कि स्लो मोशन अभी जो आप ये देख रहे हैं ये आपका 120 फ्रेम पर सेकंड का है, तो इतना आपको स्लो देखने के लिए मिलेगा वीडियो। लेकिन 240 फ्रेम पर सेकंड वाला जो वीडियो होता है तो इससे भी ज़्यादा स्लो हो जाएगा मतलब। तो जैसा कि आप देख सकते हैं OnePlus Nord CE 3 Lite में जो है 120 फ्रेम पर सेकंड पे जो है रिकॉर्डिंग होता है और इससे ज़्यादा आप रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते स्लो मोशन में। और iQOO Z7 जो राइट साइड वाला आप देख रहे हैं उसमें हम 240 फ्रेम पर सेकंड वाले सैंपल अभी दिखा रहे हैं। तो OnePlus Nord CE 3 Lite वाला देख लीजिए, वीडियो है वो काफ़ी जल्दी चल जा रहा है और काफ़ी स्लो जो है आपका iQOO Z7 है। तो आपको दोनों ऑप्शंस यहाँ पे Z7 में देखने के लिए मिलता है। अगर हम सिंपल वर्ड में लो लाइट की बात करें, जैसे कि फोटोग्राफी में और वीडियोग्राफी में, तो दोनों में जो है यहाँ पे iQOO Z7 जो है विनर हो जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं सेम सिचुएशन है, सेम लाइटिंग कंडीशन है और सेम डिस्टेंस है कैमरा का। और यहाँ पे जो है iQOO Z7 में कितना अच्छा से विजिबल है आप देख सकते हैं, और OnePlus Nord CE 3 Lite में जो है थोड़ा सा डार्क हो जाता है। सेल्फी की बात करें तो सेल्फी में यहाँ पे OnePlus Nord CE 3 Lite थोड़ा अच्छा कर रहा है, लेकिन अगर iQOO की हम बात करेंगे तो iQOO ज़्यादा अच्छा कर रहा है। तो सिंपल वर्ड में लो लाइट में काफ़ी अच्छा iQOO कर रहा है।
वही हमारे यूट्यूबर साहब
पैकअप पैकअप
घर के लिए वापसी जाते हुए आज के सी शूट में आप क्या कहना चाहते हैं?
गर्मी बहुत ज़्यादा लग रहा है।
आपको
गर्मी तो है ही बहुत ज़्यादा है, मच्छर भी है।
मच्छर भी है। वही हमारे यूट्यूबर साहब
पैकअप पैकअप
घर के लिए वापसी जाते हुए आज के सी शूट में आप क्या कहना चाहते हैं?
गर्मी बहुत ज़्यादा लग रहा है।
आपको
गर्मी तो है ही बहुत ज़्यादा है, मच्छर भी है।
मच्छर भी है।
तो देखिए अगर हम वीडियोग्राफी की बात करें तो स्टेबलाइजेशन में काफ़ी अच्छा OnePlus Nord CE 3 Lite है, लेकिन लो लाइट में और जैसे कि वीडियो रिकॉर्डिंग का कैपेसिटी की बात करें 4K का, तो वो आपको देखने के लिए मिलता है iQOO Z7 में।
तो बहुत लोगों के दिमाग में ये था कि iqoo Z7 ले कैमरा पर्पज़ की वजह से कि OnePlus Nord CE 3 Lite ले, तो हमने यहाँ पे सारा सैम्पल्स दिखा दिया जिसमें बहुत सारा चीज़ कवर किया है जो एक कैमरा के लिए इतना काफ़ी होता है। तो इस video को देखने के बाद आपको थोड़ा सा ज़रूर आइडिया मिल गया होगा कि आप कौन सा फ़ोन परचेज करेंगे। video अगर आपको अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर दीजिएगा और हमारे channel Tech Simple को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए अलविदा।